नमस्कार मित्रों, काशी हिन्दू विश्वविद्यालय से पीएचडी प्रवेश की अधिसूचना है। यहाँ पे विश्वविद्यालय द्वारा पीएचडी प्रवेश के लिए आवेदन मांगा गया है। इसे आप BHU online dot in पर जाके फिल कर सकते हैं। इसके संबंध में जो डिटेल है, जो डिटेल नोटिफिकेशन है, वो मैं आपके सामने एक्सप्लेन कर रहा हूँ। यहाँ पे आवेदन तीन कैटेगरी में मांगे गए हैं। एक है PhD thought research entrance test, जिसे हम रेट कहते हैं। दूसरा है इंटीग्रेटेड पीएचडी और एमफिल, जिसमें एमफिल और पीएचडी एक साथ होगा। और तीसरा है एमफिल ओनली। पीएचडी में दो कैटेगरी है। पहली कैटेगरी है जिसमें एंट्रेंस टेस्ट होता है, जिसे रेट कहते हैं। दूसरी कैटेगरी है जिसमें रेट एग्जेम्प्टेड होता है, वहाँ पे एंट्रेंस टेस्ट नहीं देना होता, लेकिन आपको इंटरव्यू में अपीयर होना होता है। वे कैंडिडेट जो UGC NET पास हैं, JRF पास हैं, गेट पास हैं या स्टेट की स्लेट परीक्षा पास हैं, उन्हें यहाँ पे छूट मिलेगी। एंट्रेंस टेस्ट नहीं देना होगा, उन्हें डायरेक्ट इंटरव्यू में अपीयर होना होगा। बाकी लोगों का जिनका सिंपल पीजी है, उनको एंट्रेंस टेस्ट देके सही तरीके से इंटरव्यू में अपीयर होना होगा। एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी है वो है पीजी। पीजी में आपके पचपन प्रतिशत मार्क होने चाहिए। इसमें एस सी, एस टी और फिजिकली हैंडीकैप को पाँच प्रतिशत मार्क की छूट है, यानी कि वे पचास प्रतिशत मार्क पर भी एडमिशन प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट को पाँच प्रतिशत मार्क की छूट नहीं होगी। रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट रेट में आपको मिनिमम पैंतीस प्रतिशत मार्क लाना होगा, उसके बाद ही आप अगले चरण यानी कि इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई माने जाएंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इम्पॉर्टेंट डेट्स की। तो यह फॉर्म जो है अवेलेबल होगा चौदह नौ दो हज़ार उन्नीस से और इसकी लास्ट डेट होगी चार अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस। एडमिट कार्ड आपका अवेलेबल होगा सोलह अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को और जो आपकी परीक्षा होगी वो होगी बाईस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को। इसमें आपकी जो फीस लगनी है वो फीस है एसटी और एससी के लिए तीन सौ रुपये, अदर कैंडिडेट के लिए जनरल और ओबीसी के लिए छः सौ रुपये की फ़ीस आपकी ऑनलाइन कटेगी। अब देखते हैं इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं और उसमें क्या-क्या सीट है। तो यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं अरेबिक। अरेबिक में रेट में एक सीट है, रेट एग्जेम्प्टेड में दो सीट है, यानी कि एंट्रेंस टेस्ट से एक सीट मिलेगी और एंट्रेंस टेस्ट में जो लोग एग्जेम्प्टेड हैं, जो लोग नेट JRF हैं, जो लोग गेट हैं, उनको दो सीट यहाँ पे मिलेगी। अगर इसमें किसी सब्जेक्ट में रेट जीरो लिखा है तो मतलब उस सब्जेक्ट में रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट नहीं होगा, वहाँ पे केवल रेट एग्जेम्प्टेड वालों को ही लिया जाएगा। बहुत सारे सब्जेक्ट हैं यहाँ पे, मैं उनको पढ़ रहा हूँ। Arabic RET one, RET exempted two, Bengali RET one, RET exempted four, English zero eight, French one three, history of art zero three, Nepali one zero, Tamil three five, Russian zero one, Kannada zero zero.
जियोग्राफी में आपकी रेट में जीरो सीट है, यानी कि इसमें रेट से नहीं लिया जाएगा प्रवेश। रेट एग्जेम्प्टेड में बारह सीट है। Home science zero three, mathematics two one five, statistics one three, Marathi one one, Telugu six nine, Persian one one, German zero zero, Bhojpuri एवं जनपदीय अध्ययन जीरो सीट है रेट में, रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट नहीं होगा, लेकिन दस सीट है यहाँ पे रेट एग्जेम्प्टेड के लिए। संस्कृत फोर रेट के लिए वन, उर्दू फाइव रेट के लिए सेवन, Hindi rate बीस, रेट एग्जेम्प्टेड पच्चीस, काफ़ी ज़्यादा सीट है Hindi में। Psychology RET zero, RET exempted seven. इसमें कई सारे सब्जेक्ट हैं, जो सब्जेक्ट मैं नहीं पढ़ रहा हूँ उसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, सबको पढ़ा नहीं जा सकता, इससे वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। Education RET eight, RET exempted बारह, economics RET one, RET exempted three, psychology RET zero, RET exempted three, history RET four, RET exempted zero. यहाँ पे हिस्ट्री में रेट होगा, इंट्रेंस टेस्ट होगा, लेकिन इसमें एग्जेम्प्टेड वालों को कोई सीट नहीं रहेगी। अगर आप इन सब चीज़ों को डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप इसके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, जहां से आप ये नोटिफिकेशन पूरा पढ़ सकते हैं, वहां पे आपको डिटेल मिल जाएगी। और आप फॉर्म भरने से पहले आवश्यक है कि इस नोटिफिकेशन को पूरी तरह से पढ़ लीजिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा विस्तृत नोटिफिकेशन और यहाँ पे समझाना बहुत ही मुश्किल है। एक छोटे से वीडियो में से पूरा समेटा नहीं जा सकता। Political science RET two, RET exempted बारह, sociology RET ten, RET exempted सोलह। इसी तरह से सारे सब्जेक्ट की सीट्स हैं जिन्हें आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। इन सभी सीट्स को, सभी सब्जेक्ट्स को आप देख लीजिए। जिन सब्जेक्ट्स में रेट और रेट एग्जेम्प्टेड दोनों में जीरो जीरो सीट लिखी है, तो इसका मतलब है कि उस सब्जेक्ट के लिए इस बार कोई सीट अवेलेबल नहीं है, तो उस सब्जेक्ट के लिए आपको अप्लाई नहीं करना है। यहाँ पे परीक्षा या परीक्षा एग्जेम्प्टेड होने के बाद जैसे आप इंटरव्यू फेज में पहुँचेंगे तो आपको इंटरव्यू देना होगा, उसका मार्क जोड़ा जाएगा, साथ ही आपके एकेडमिक का मार्क भी जोड़ा जाएगा। यहाँ पे एकेडमिक के मार्क के कैलकुलेशन के लिए एक फार्मूला है, उसको निकालने के बाद आपके एकेडमिक मार्क आ जाएंगे और उनको आपके इंटरव्यू के मार्क में जोड़ा जाएगा और उससे मिलाने के बाद ही सम्मिलित मेरिट बनेगी। और यहाँ पे जब आप किसी भी सब्जेक्ट के लिए वहाँ पे अपीयर होते हैं इंटरव्यू में तो आपको रिसर्च प्रपोजल वहीं पे लिखवाया जाता है। तो सबसे पहले आप एक रिसर्च प्रपोजल लिखने की प्रैक्टिस कर लें, जो कि आपको वहाँ पे लिखना होगा दोबारा से।
रेडीमेड जो रिसर्च प्रपोजल आपका होगा, जो आपने पहले से प्रिंट आउट करा के रखा हुआ है, उसको तैयार कर लें। वो लगेगा नहीं, लेकिन उसको साथ में रखिए। और एक प्रपोजल लिखना होगा, बिना कहीं से देखे, बिना हेल्प लिए आपको एक प्रपोजल लिखना होगा और वही प्रपोजल आपका डिपार्टमेंट में जमा किया जाएगा। तो हम देखते हैं कि इस फॉर्म को हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको कुछ और डिटेल इसमें चाहिए तो आप उसको नोटिफिकेशन में पढ़ सकते हैं, नोटिफिकेशन डाउनलोड करके, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Form filling guideline भी इसमें इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो आपको इसमें आधार कार्ड की ज़रूरत होगी, बिना आधार कार्ड के आप अप्लाई नहीं कर सकते। एक आवेदक के रूप में आपको जिन चीज़ों की ज़रूरत होगी वो है आधार कार्ड, एक मेल आईडी, एक mobile number, computer, scanner, printer, black and white की सुविधा, एक रंगीन फ़ोटो जिसको सौ के बी में आपको करना है, एक साइन किया हुआ पेपर जिसको आप स्कैन करेंगे वो भी सौ के बी से अधिक ना हो। यह सारी प्रक्रिया करने के बाद आप इसे BHU online की वेबसाइट पर जाके अप्लाई कर सकते हैं। वेबसाइट है Bhuonline dot in. वहाँ पे आप नीचे की तरफ जाएंगे तो वहाँ पर आपको RET 2019 का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म भरने में कोई जटिलता नहीं है। एक ख़ास तरह का यहाँ पे टर्म आता है जिसमें होता है कि एलाइड सब्जेक्ट। तो एलाइड सब्जेक्ट में आपकी लिस्ट में जो भी सब्जेक्ट आपको मिलते हैं आप उन सबको भर दीजिए, उनका प्रेफरेंस रख दीजिए। एलाइड सब्जेक्ट का मतलब होता है कि अगर आपको अपने मेन सब्जेक्ट में सीट नहीं मिलती है तो अगर एलाइड सब्जेक्ट में जगह है तो आपको वहाँ भी इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और आप एलाइड में इंटरव्यू दे के आप वहाँ पे अपीयर हो सकते हैं, इंटरव्यू दे सकते हैं और आप एलाइड में भी अपने मेन सब्जेक्ट के ज़रिए सेलेक्ट हो सकते हैं। कई बार एलाइड सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जिन्हें आपने कभी नहीं पढ़ा होता है, लेकिन किसी ना किसी तरह से उनका अपने मेन सब्जेक्ट से संबंध होता है। तो एलाइड सब्जेक्ट के लिए ज़रूर चेक मार्क कर दीजिए और जितने भी एलाइड सब्जेक्ट हों उन सभी को भर दीजिए। तो मेन में अगर आपका नहीं होगा तो एलाइड सब्जेक्ट में हो जाएगा। एलाइड सब्जेक्ट में लेना चाहिए कि नहीं, इसके लिए आप अपने प्रोफेसर से डिस्कस करिए, लेकिन इसे फॉर्म में भर दीजिए ज़रूर। उसके लिए भी सेम सेम वही प्रक्रिया होगी। यहाँ पे भी रिसर्च प्रपोजल लगेगा, यहाँ पे भी आपका इंटरव्यू होगा और यहाँ पे भी आपको उसी तरह से सीट दी जाएगी। तो ठीक है फ्रेंड्स, जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं उसे मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। और अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के लिंक में आपको RET का नोटिफिकेशन मिलेगा, उसे ठीक तरह से पढ़ लीजिए। नोटिफिकेशन इंग्लिश में है, लेकिन अगर आप उसे पढ़ते हैं तो आपको जो भी जिज्ञासाएँ हैं वो सभी जिज्ञासाओं का समाधान हो जाएगा। वीडियो में कमेंट में सारा कुछ बताना संभव नहीं, क्योंकि ये नोटिफिकेशन बहुत बड़ा है। तो ऐसे ही वीडियोज़ के लिए चैनल के साथ बने रहिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.